नमस्कार आप देख रहे हैं नैशनल इंडिया नियूज में आपके साथ जोति कुमारी बीते दिन शुकरवार को राजय सब्बा में आतंगवाद के खिलाप UAPA संशोधन बिल यानी की Unlawful Activities Prevention Act को पास कर दिया गया है बिल के पक्ष में 147 और विपक्ष में 42 वोट पड़े इस बिल में 11 कानूनी गतिवीदियो में शामिल विक्ति को आतंगी घोशित करने का प्रावधान है आतंगी गदि वीदियो में शामिल लोगों के खिलाफ कड़ी कारवाई के लिए मोधी सरकार शंशोधित UAPA बिल को लेकर आई है महीं UAPA चर्चा के दोरान कांग्रेस समेथ विपक्षी दलों ने विधेयक में शंशोधन का विरोध किया था कांग्रेस नेता पीचितंबरम ने कहा कि इस अशोधन विधेयक के जरिये NIA को और अधिक शक्ति शाली बनाने की बात कही गई है लेकिन सच ये है कि इसके जरिये अधिक शक्तियां के इन सरकार को मिल रही है वहीं दिगविजे सिंग ने BJP पर आतंगवाद से समझोता करने का आरोप लगाया था ग्रे मंत्री अविशहा ने उन्हें जवाब देते हुए कहा कि दिगविजे सिंग जी कह रहे हैं कि मुझे ही आतंग की घुशित कर दो आपका गुस्सा जायज है वे क्योंकि अभी अभी चुनावारे हैं लेकिन मैं भरोसा दिलाता हूँ कि यदि आप कुछ नहीं करोगे तो कुछ नहीं होगा साथ ही दिगविजे सिंग ने ये भी कहा कि हमें BJP की मन्शा पर संदय है आतंगवाद से समझोता करने वाले आप लोग हैं BJP सरकार ने पहले रुबयास सयद और फिर मसूद अज़र को छोड़ा था तो महीं चर्चा को आगे बढ़ाते हुए माकपा के इलामारम करीम ने कहा सरकारी आतंगवाद थोपा जा रहा है और आसहमती जताने वालों को आतंगवादी घोशित किया जा सकता है इससे बड़े पेमाने पर उत्पीडन और अन्याय होगा साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि इस अंशोधन से राश्ट्रिय जाच एजनसी एन आई ए को किसी भी राज्जे सरकार की अनुमती लिये बिना या उसे सूचित किये बिना उस राज्जे में जाने तथा किसी वेक्ति के खिलाफ कारेवाई करने का खुला लाइसेंस मिल जाएगा इलामरम ने भाज्जपा सरकार को सनातन संस्था जैसे कुछ कटरपन्ती संगटोनों के प्रती नर्म रवया अपनाने का आरोप लगाया साथी उन्होंने कहा कि आप इसे आतंगवादी संगटन के तोर पर सूची बद क्यों नहीं करते उन्होंने ये भी कहा कि भाज्जपा के ही एक मंत्री ने कुछ साल पहले आतंगवादी मसूद अज्ज़र को देश के बार पहुचाया था इलामरम उच्छी सदन में वामदलो के एक मात्र सदस्य हैं इलामरम ने कहा कि हम आपके बहुमत धन, बल और ताकत से नहीं डरते उन्होंने विधेयक को प्रवर समीती में भेज़े जाने की मांग करते हुए कहा कि वह इस विधेयक का विरोध करते रहेंगे तो वहीं दावायर की रिपोर्ट में विल्शन ने कहा कि क्या केन सरकार का अधिकारी किसी भी वेक्ती को आतंगवादी घोशित कर सकता है विधेयक में ये नहीं कहा गया है कि केन सरकार का वह अधिकारी कोण होगा जो किसी वेक्ती को आतंगवादी घोशित करेगा उसे इतने अधिकार क्यों दिये जा रहे हैं? अधिकारी कोई नियाईक अधिकारी तो नहीं होगा? साथ ही सवाल ये है कि किसी भी वेक्टी को आतंकी संधय में आतंगवादी घोशित करना कितना सही है? सरकार तो सिर्फ चंता की सेवक है, मालिक नहीं लेकिन मोदी सरकार आप लोगों की मालिक बनने की कोशिश कर रही है जो की असा मेधानिक है फिलाल इस खबर में इतना ही देखते रहे है नैशनल इंडिया नियूस शुक्रे